हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप लाइव टेस्ट दे सकते हैं मेरी एप्लीकेशन क्वालिटी एंड फैक्ट्स के ऊपर। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले आप जाएंगे क्वालिटी एंड फैक्ट्स एप्लीकेशन पर। इस तरीके से इंटरफेस आपके सामने खुलेगा। उसके बाद आप जाएंगे स्टोर के ऊपर। स्टोर पर क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले ये यहाँ पे दिख रहा है single course for all exams related to political science, ठीक है। इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद ये देखो आपके पास यहाँ पे ऑप्शन आया है परचेज़ करने का, लेकिन आपने अगर पहले ही परचेज़ किया है तो आपको ये ऑप्शन नहीं आएगा। मैं यहाँ पे डेमो वीडियो बना रहा हूँ इसलिए ये ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। तो जैसे आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आप देख रहे हो click here to see all content, इसके ऊपर आप क्लिक कर लोगे। उसके बाद इसमें जितने भी कंटेंट अपलोड है सारे आप यहाँ पे देख पाओगे। अभी तक इसमें 10 लेक्चर और पीडीएफ लेक्चर्स भी आपको यहाँ पे 10 मिलेगी और साथ में आपको एक मेगा टेस्ट जो कि अभी अपलोड किया है इसको आपने कैसे देना है इसी के बारे में आपको मैं आज बताने वाला हूँ। तो मेगा टेस्ट के ऊपर आपने क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आगे आपके पास एक इंस्ट्रक्शन का पेज खुलेगा, सेम वैसा ही जैसा NTA NET में खुलता है। और यहाँ पे आपको बताया जाएगा कि ये एक टाइम रनिंग टेस्ट है जिसमें आपको लेफ़्ट कॉर्नर पर स्क्रीन के ऊपर टाइम भी बताया जाएगा। आप इसको अच्छे से पढ़ लेना। पूरी इंस्ट्रक्शन जब आप पढ़ लोगे उसको पढ़ने के बाद आपने नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हो यहाँ पे जो टोटल है वो हंड्रेड क्वेश्चंस है और टाइम जो दिया गया है वन आवर थर्टी मिनट्स। यहाँ पे मैंने अब देखिए नेट का पेपर तीन घंटे का होता है, उसमें से कम से कम डेढ़ घंटा तो एक स्टूडेंट पहले पेपर में ही अपना दे देता है। सेकंड पेपर के लिए ओनली इतना ही टाइम उसके पास बचता है। तो यहाँ पे डेढ़ घंटे का आपके पास टाइम है और 200 आपके पास क्वेश्चन है और क्वेश्चंस मिक्स रहेंगे, हंड्रेड क्वेश्चन ये रहेंगे, मिक्स रहेंगे जैसा कि एनटीए का पैटर्न होता है। हर सेक्शन से यहाँ पे क्वेश्चन आपको मिलेंगे और टोटल मार्क्स 200 के रहेंगे, सेम जैसा कि नेट का होता है। आपने क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करने कर लेना है जैसे आप नेट के पेपर में करते हैं, I have read instruction and understood the instruction. उसके बाद आपने क्लिक करना है अटेम्प्ट टेस्ट के ऊपर। अब सेम ये जो पैटर्न यहाँ पे खुलेगा एनटीए की तरह ही खुलेगा। एक्चुअली यहाँ पे थोड़ी स्क्रीन में प्रॉब्लम है, यहाँ पे रनिंग टाइम आपको यहाँ पे दिख रहा है थोड़ा थोड़ा, ये डेढ़ घंटे से आ, नीचे को ये टाइम यहाँ पे आ रहा है। और एक टाइम में आप कितना टाइम ले रहे हो, मतलब एक क्वेश्चन में आप कितना टाइम ले रहे हो वो यहाँ पे आपको डिस्प्ले हो जाएगा। तो आप यहाँ पे अपने क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। स्वतंत्रता के बारे में उक्त कथन किस विचारक का है, मुझे स्वतंत्रता दीजिए या मृत्यु, तो जो आपको सही लगता है उसके ऊपर आपने क्लिक कर दिया और सेम नेट की तरह सेव एंड नेक्स्ट नेक्स्ट के ऊपर आपने क्लिक कर दिया। अगला क्वेश्चन आपके सामने डिस्प्ले हुआ, डिस्प्ले हुआ और इसमें निम्न में से कौन सा विचारक समानता विरोधी विचारक नहीं है, जो भी आपको लगता है आप पूरा टाइम लीजिए और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर लीजिए। इस तरीके से आपके सामने ये हंड्रेड क्वेश्चन आएँगे, डेढ़ घंटे का आपके पास टाइम है, आपको इससे रिलेटेड आपका रिजल्ट भी मिल जाएगा और विद इन टू आवर्स आपको आंसर की और रिजल्ट आपको मिल जाएगा। आपको आपका रिजल्ट अपनी एप्लीकेशन पे भी मिल जाएगा और आपको मैसेज के थ्रू भी आपको रिजल्ट मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये नेट की तरह ही आप देख सकते हैं पूरा का पूरा पैटर्न है। नॉट आंसर्ड के लिए यहाँ पे रेड का आ, सिंबल दिया है जो आप यहाँ पे देख रहे हो। क्वेश्चन नंबर तीन अभी जो तीन है वो अटेम्प्ट नहीं किया है और सत्तानवे क्वेश्चन ऐसे हैं जो वाइट यहाँ पे दिखा रहा है, दैट्स मीन नॉट विजिटेड, और दो का, दो क्वेश्चन ऐसे हैं जिनके आंसर हमने दे दिए हैं एक और दो का। और यहाँ पे मार्क फॉर रिव्यू भी आप रख सकते हैं, answered and mark for review भी रख सकते हैं, जैसा कि एनटीए के पेपर में होता है। उसके बाद आपने क्या करना है, जैसे ही आपके हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट हो गए तो सबमिट टेस्ट के ऊपर क्लिक करना है। अभी देखिए, अभी हमारे पास टाइम बचा है एक घंटा अट्ठाईस मिनट और टोटल क्वेश्चन सौ थे, उसमें से हमने दो क्वेश्चन ही अटेम्प्ट किए हैं। ठीक है, तो आपको ये वार्निंग देगा कि आर you sure कि आप सच में करना चाहते हो, जैसा कि नेट में दिया जाता है। फिर आपने यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है जब आपके क्वेश्चंस पूरे हो जाएंगे और यहाँ पे आपको आपका स्कोर बता रहा है कि आपके चार नंबर है आउट ऑफ 200, एक मिनट सत्तावन सेकंड का आपने टाइम लिया है, हंड्रेड परसेंट आपकी एक्यूरेसी रही है, यानी दो क्वेश्चंस के आपने आंसर दिए हैं, दोनों आपके सही है। ठीक है, और टोटल क्वेश्चन हंड्रेड थे, अनअटेम्प्टेड क्वेश्चन कितने हैं नाइन्टी एट। इसको ऊपर को स्क्रॉल करोगे आप शेयर भी कर सकते हैं इसको व्हाट्सएप के ऊपर, जो आपका व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है। आप सेक्शनल समरी में भी जा सकते हैं, जब सेक्शन इसमें डिवाइड अगर किए होंगे तो ये आपको सेक्शनल समरी बता देगा कि आपका स्कोर चार है और एक्यूरेसी भी आपकी बता देगा। उसके बाद आप व्यू सॉल्यूशन के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं। सॉल्यूशन, अब यहाँ पे देखिए राइट का टिक यहाँ पे लगा है, पैट्री जो पैट्रिक हेनरी है ये इसका करेक्ट आंसर था। वैसे ही आप नेक्स्ट नेक्स्ट करके इसको देख सकते हैं। ठीक है, और आपको पूरा रिजल्ट यहाँ पे विद इन टू आवर्स मिल जाएगा। सो, ये था टेस्ट पोर्टल। I hope आपको अच्छा लगा होगा और आप अच्छे से टेस्ट देना। All the best.